Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं Nifty BankniftyAnalysis में क्या व्यूज बन रहे और कल कौन से Trade Setups हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि Nifty 50 का चार्ट लगा हुआ है और पूरा टॉप डाउन एनालिसिस हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो अगर हम Nifty 50 के वीकली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो प्राइस जो है वो अपने एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन का यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर रही है और सेम कंडीशन हमें BankniftyAnalysis में भी दिखाई देगी। और यहाँ पर मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो वीकली टाइम फ्रेम की कैंडल या फिर डेली टाइम फ्रेम की कैंडल यहाँ पर से अपने एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन कर रही है, बट यहाँ पर एग्जैक्टली एक इंपॉर्टेंट Fibonacci का सपोर्ट है और ये सेम कंडीशन BankniftyAnalysis में भी है। मतलब BankniftyAnalysis में भी एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हुआ है और वहां पर भी एक इंपॉर्टेंट Fibonacci रेशो है जहां पर प्राइस सपोर्ट ले सकता है। इसी वजह से हो सकता है कि आगे आने वाला वीक थोड़ा सा वोलाटाइल हो, बट किस तरीके से हमें ट्रेड करना है पूरा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अभी जिस तरीके से हमने प्रीवियस एनालिसिस वीडियो में डिस्कस किया था कि अगर कोई वीकली कैंडल इस वाले ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग दे देती है, हमने सिंपल क्या डिस्कस किया था कि मार्केट यहां पर से बहुत ही अच्छे से गिर सकता है, बट उसके पहले हमें मार्केट का स्ट्रक्चर जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप यहां पर देखोगे मार्केट कौन सा स्ट्रक्चर बना रहा है, मार्केट सिंपल यहां पर एक इंपल्स मूव, रिट्रेसमेंट और इंपल्स मूव का स्ट्रक्चर बना रहा है और हो सकता है कि मार्केट यहाँ पर से एक रिट्रेसमेंट ले रहा होगा। तो सिंपल हम क्या कर सकते हैं, प्रीवियस स्विंग लो से लेके प्रीवियस स्विंग हाई तक Fibonacci रिट्रेसमेंट का टूल लगा सकते हैं। तो मैं वही करने वाला हूँ। सिंपल यहाँ पर Fibonacci रिट्रेसमेंट का टूल ले लेता हूँ और पूरा एकदम यहाँ पर बॉटम से लेके टॉप तक कुछ इस तरीके से लगा देता हूँ। तो आपको यहाँ पर यह देखने को मिलेगा कि प्राइस जो है वो अभी एग्जैक्टली अपने 0.382 पर यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है वीकली टाइम फ्रेम में। ठीक है, अभी हम सिंपल क्या करेंगे, यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे और डेली टाइम फ्रेम में आने के बाद में मैं आपको और एक स्ट्रक्चर यहाँ पर समझाना चाहूंगा। अभी वो स्ट्रक्चर सिंपल Fibonacci एक्सटेंशन का है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस ने क्या किया, यहाँ पर से एक इंपल्स मूव दिखाया, राइट। प्राइस एक इंपल्स मूव लगा रहा था, रिट्रेसमेंट लगा रहा था, अगेन यहाँ पर से हमने एक इंपल्स मूव देखा, देन नीचे आकर प्राइस ने अपने प्रीवियस स्विंग लो का ब्रेकडाउन कर दिया है। तो जैसे ये प्रीवियस स्विंग लो का ब्रेकडाउन हुआ, हम क्या कर सकते हैं, प्रीवियस स्विंग लो से लेके प्रीवियस स्विंग हाई तक Fibonacci एक्सटेंशन का टूल लगा सकते हैं। तो सेम मैं वही करने वाला हूँ, यहाँ पर Fibonacci एक्सटेंशन का टूल ले लेता हूँ और प्रीवियस स्विंग लो से लेके प्रीवियस स्विंग हाई तक लगा देता हूँ। अब ये एनालिसिस थोड़ा सा लेंथी होगा, बट आपको यहाँ पर से बहुत कुछ चीजें यहाँ पर सीखने को मिलेगी। अभी आप सिंपल यहाँ पर देख सकते हो प्राइस क्या कर रहा है, 1.272 और यहाँ पर 0.382, मतलब Fibonacci क्लस्टर जहां पर बन रहा है प्राइस यहां पर सपोर्ट ले रहा है। और, और एक यहां पर से मैं Fibonacci ऐड करना चाहूंगा। अभी अगेन मैं आपको यहां पर से थोड़ा सा और एक स्ट्रक्चर समझाना चाहूंगा। वो स्ट्रक्चर कौन सा है, इंपल्स मूव, रिट्रेसमेंट और इंपल्स मूव। तो हम क्या कर सकते हैं, सिंपल ये जो impulse move, retracement, impulse move लगा है, इसके स्विंग हाई से लेके स्विंग लो तक और स्विंग लो से लेके स्विंग हाई तक Fibonacci ट्रेंड बेस्ड एक्सटेंशन का टूल लगा सकते हैं। तो मैं वही करने वाला हूँ। यहाँ पर Fibonacci ट्रेंड बेस्ड एक्सटेंशन का टूल ले लेता हूँ और ये स्विंग हाई, ये स्विंग लो और ये वाला स्विंग हाई कुछ इस तरीके से लगा देता हूँ। अभी आपको यहाँ पर से ये देखने को मिलेगा, आप देख सकते हो कि ये वन करके हमारा Fibonacci ट्रेंड बेस्ड एक्सटेंशन का वन का लेवल, then Fibonacci extension का 1.272 का लेवल और Fibonacci रिट्रेसमेंट का 0.382 का लेवल इस जोन में कोइंसाइड कर रहा है। मतलब हम ऐसे बोल सकते हैं कि प्राइस जो है या फिर Fibonacci जो है तो यहाँ पर Fibonacci क्लस्टर बना रहा है और ये लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। करने वाला है क्या, इनफैक्ट आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर सपोर्ट ले रही है। अभी यहाँ पर से मैं ये नहीं बोलना चाहता कि मार्केट यहाँ पर से ऊपर जाएगा, सिर्फ यहाँ तक की एनालिसिस क्या है कि मार्केट एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के ऊपर है। वो लेवल कौन सा है, वो लेवल है 18,900 से लेके 19,000 तक। ये मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट का जोन है। और अभी इतना ही नहीं, अगर ये जोन हम ड्रॉ करेंगे और लेफ्ट साइड में एक्सटेंड करेंगे, मैं आपके लिए वो कर भी देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो कि अगर ये जोन में यहाँ पर ड्रॉ करूंगा और लेफ्ट साइड में एक्सटेंड करूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये वाला जो हमारा Fibonacci क्लस्टर है वो अपने प्रीवियस स्विंग हाई के साथ में मैच हो रहा है। मतलब यहाँ पर फोर इंपॉर्टेंट सपोर्ट से प्राइस को एंड इसी वजह से ये लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। अभी यहाँ पर से आगे का एनालिसिस क्या होगा, तो मैं सिंपल क्या करना चाहूंगा, ये जो Fibonacci क्लस्टर जोन है ये सिंपल यहाँ पर मार्क करना चाहूंगा और बाकी के सारे लेवल्स यहाँ पर हटा देता हूं क्योंकि चार्ट यहाँ पर क्लियर दिखे। और हम क्या करने वाले, किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं वो बताने के लिए सिंपल मैं वन आवर के टाइम फ्रेम में आना चाहूंगा। अभी यहाँ पर से मैं आपके साथ में एक स्ट्रक्चर शेयर करना चाहूंगा। सिंपल यहाँ पर प्राइस कौन सा स्ट्रक्चर बना रही है, इंपल्स मूव, रिट्रेसमेंट और इंपल्स मूव का। और प्राइस अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे ट्रेड कर रही है जिस तरीके से हमने अभी बात की। तो यहाँ पर से आगे की एनालिसिस क्या होगी या फिर आगे की प्राइस की मूव क्या हो सकती है, अगर हम इस वाले स्ट्रक्चर को कंसिडर करेंगे तो सिंपल ये स्ट्रक्चर हमें बोल रहा है कि मार्केट यहाँ पर से एक रिट्रेसमेंट ले सकता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर से हायर प्रोबेबिलिटी बनती है, तो आगे की एनालिसिस हम उस तरीके से कर सकते हैं। तो सिंपल मैं आपको बताना क्या चाहूंगा कि ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। वन आवर टाइम फ्रेम में, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में या फिर फाइव मिनट टाइम फ्रेम में, फिर भी हमें इसे डायरेक्टली ट्रेड नहीं करना है। हमें किसे ट्रेड करना है मैं आपको बताने वाला हूं। तो सिंपल सबसे पहले एनालिसिस होने वाली है कि ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और ये मेरे लिए अभी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। रेजिस्टेंस क्यों? क्योंकि वीकली टाइम फ्रेम में यहाँ पर से ब्रेकडाउन हो चुका है। हो सकता है कि मार्केट यहाँ पर से रीटेस्ट ले और रीटेस्ट के बाद में हमें यहाँ पर से और एक फॉल देखने को मिले। ये भी एक स्ट्रक्चर मार्केट फॉलो कर सकता है। तो उस कंडीशन में मैं सिंपल क्या करना चाहूंगा, जब तक प्राइस ये दो लेवल्स के बीच में ट्रेड कर रही है मैं यहाँ पर ट्रेडिंग अवॉइड करना चाहूंगा। यहाँ पर मुझे वोलैटिलिटी दिख सकती है, फेक ब्रेकआउट्स या फिर ब्रेकडाउन दिख सकते हैं और यहाँ पर से मेरे स्टॉप लॉस जा सकते हैं। इसी वजह से ये मेरे लिए नो ट्रेडिंग जोन होने वाला है। दूसरा कंडीशन, अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है और डायरेक्टली यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर देता है हमारे इंपॉर्टेंट Fibonacci क्लस्टर को, तो मैं कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेना चाहूंगा, क्योंकि मैं सिर्फ यहाँ पर से बुलिश बायस नहीं हो सकता। अगर मार्केट गिर रहा है ना तो मुझे यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेने ही पड़ेंगे, चाहे यहाँ पर से मार्केट ब्रेकडाउन करके मेरे एक दो स्टॉप लॉस हिट कर दे, बट मुझे ट्रेंड को फॉलो करना है। अभी सिंपल, ऐसा नहीं होता, मार्केट अगर यहाँ पर रेंज में ओपन करता है या फिर गैप अप ओपन करता है और ऊपर निकलने लगता है, जो हमने स्ट्रक्चर प्रीवियसली डिस्कस किया था, impulse move retracement, impulse move और यहाँ पर से रिट्रेसमेंट का, अगर प्राइस वो स्ट्रक्चर फॉलो कर रहा है ना तो सिंपल क्या करना है, यहाँ पर से Fibonacci रिट्रेसमेंट का टूल ले लेना है। तो यहाँ पर से मैं Fibonacci रिट्रेसमेंट का टूल ले लेता हूँ और सिंपल से प्रीवियस फॉल को एकदम टॉप से लेके यहाँ पर बॉटम तक कुछ इस तरीके से लगा देना है। अब ये लेवल्स आपको बहुत ही अच्छे से हेल्प करने वाले हैं। थोड़ा सा इस वाले ट्रेंड लाइन को मैं एडजस्ट कर देता हूँ प्राइस के हिसाब से। यस, हो गया एडजस्ट। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये ट्रेंड लाइन अभी यहाँ पर से एडजस्ट हो रहा है। अभी सिंपल यहाँ पर से मेरे ट्रेड सेटअप क्या बनता है, सबसे पहले मैं लॉन्ग कब जाऊंगा, लॉन्ग में तब जाऊंगा जब प्राइस अपने ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट कर देगी। सिंपल, अगर यहाँ पर से ब्रेकआउट हो रहा है ना तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर कोई भी बुलिश स्ट्रक्चर ढूंढूंगा। ऐसे नहीं करूंगा कि डायरेक्टली ये, अ, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट कर रही है तो यहाँ पर मैं लॉन्ग जा रहा हूँ, टारगेट मेरा 0.382, ऐसे नहीं करना है। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है 5 minute, 15 minute, 1 hour time frame में यहाँ पर इस वाले ट्रेंड लाइन के पर्सपेक्टिव से कोई भी ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि ये वीकली टाइम फ्रेम वाली ट्रेंड लाइन है। 5 मिनट में यहाँ पर बहुत सारे फेक ब्रेकआउट्स एंड ब्रेकडाउन देखने को मिल जाते हैं, बट ये ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन में एक स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं और ये स्ट्रक्चर का जब ब्रेकआउट देता है ना तब उससे हमें ट्रेड करना है 5 मिनट या फिर 15 मिनट में। इसी वजह से डायरेक्टली एक कैंडल यहाँ पर ब्रेकआउट वाली मिल रही है 5 मिनट या फिर 15 मिनट में, उससे ट्रेड नहीं करना है। यहाँ पर से आपका स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। सिंपल हमें यहाँ पर एक बुलिश पैटर्न ढूंढना है, देन एंड देन ओनली हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। फर्स्ट टारगेट होगा हमारा 0.382, 0.382 भी अगर ब्रेकआउट कर देता है तो 0.5 तक प्राइस जा सकती है। आप 0.5 देख सकते हो कि प्रीवियस स्विंग लो के साथ में कोइंसाइड कर रहा है। इसी वजह से जब भी प्राइस 0.5 एंड 0.618 तक जाएगी तब हमें यहाँ पर और यहाँ पर प्राइस को क्लोजली ऑब्जर्व करना है, क्योंकि अगर ये ब्रेकआउट दे रहा है ना तो ऑब्वियसली आप लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हो, बट अगर यहाँ पर से प्राइस रिजेक्शन ले रहा है ना तो मार्केट यहाँ पर से नीचे गिर सकता है, क्योंकि वही स्ट्रक्चर को हमें फॉलो करना है। Impulse move, retracement, impulse move, retracement. Retracement कहां तक आ सकता है 0.5, 0.6 मिनट, तब तक आप लॉन्ग के ट्रेड लो, बट अगर 0.5 एंड 0.6 मिनट से रिजेक्शन दिख रहा है ना तो हमें यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेने पड़ेंगे, क्योंकि हमें स्ट्रक्चर को फॉलो करना है।
और यही सिंपल सिंपल एनालिसिस है, यही सिंपल Trade Setups यहाँ पर Nifty में बन रहे हैं। और जैसे स्टार्टिंग में मैंने आपको और एक सेटअप बताया था कि अगर प्राइस ट्रेंड लाइन तक जा रहा है और यहाँ पर जाके फाइव मिनट टाइम फ्रेम में, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में कोई रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है तो ऑब्वियसली हम यहाँ पर उसके ब्रेकडाउन पे शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं, क्योंकि ये भी एक हाइयर प्रोबेबिलिटी ट्रेड होगा कि मार्केट नीचे गिर रहा है, इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन कर देता है, रिटेस्ट कर देता है और यहाँ पर से मार्केट नीचे गिरता है। तो ये भी एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट एनालिसिस होने वाली है और यही सारे सेटअप्स मैं Nifty में फॉलो करने वाला हूँ। अभी सिंपल यहाँ पर से bank-nifty के ऊपर बात कर लेते हैं। bank-nifty के भी अगर हम वीकली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो bank-nifty में हमने क्या डिस्कस किया था कि वीकली टाइम फ्रेम में bank-nifty एक राइजिंग वेज पैटर्न बना रहा है और अगर वीकली टाइम फ्रेम वाली कैंडल अपने राइजिंग वेज पैटर्न के सपोर्ट वाले ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग दे देती है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि ऑलरेडी यहाँ पर से ये क्लोजिंग दे दिया है, तो मार्केट जो है वो यहाँ पर से बहुत ही अच्छे से नीचे गिर सकता है। तो यहाँ पर से मार्केट नीचे गिर सकता है, ये मेरे लिए बहुत ही बेरिश क्लोजिंग है। बट फिर भी आ, किस तरीके से ट्रेड करना है वो मैं आपको यहाँ पर से बताने वाला हूँ। अभी सिंपल आप यहाँ पर भी अगर आप स्ट्रक्चर को समझोगे तो मार्केट क्या कर रहा है, एक impulse move, retracement, impulse move और यहाँ पर से रिट्रेसमेंट ले रहा है। तो मैं सिंपल क्या कर सकता हूँ, प्रीवियस स्विंग लो से लेके प्रीवियस स्विंग हाई तक Fibonacci रिट्रेसमेंट का टूल लगा सकता हूँ। तो सेम मैं वही करने वाला हूँ, Fibonacci रिट्रेसमेंट का टूल ले लेता हूँ और पूरा एकदम बॉटम से लेके यहाँ पर टॉप तक लगा देता हूँ। और जैसे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट ने 0.382 का यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर दिया है ऑलरेडी और अभी प्राइस 0.5 के आसपास यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। इसी वजह से ये लेवल्स हमें बहुत ही अच्छे से ट्रेड करने में हेल्प करेंगे। तो मैं सिंपल ये लेवल मार्क कर देता हूँ। अभी यहाँ पर से मैं वन आवर के टाइम फ्रेम में आना चाहूंगा और Fibonacci एक्सटेंशन के लेवल्स ड्रॉ करना चाहूंगा। अगर हम Fibonacci एक्सटेंशन हमें ड्रॉ करना है तो सिंपल आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस वाले स्ट्रक्चर को फॉलो करना है। मार्केट ने एक इंपल्स मूव लिया, ऑब्वियसली यहाँ पर एक डबल टॉप पैटर्न बनाया, ये वाला फर्स्ट टॉप, ये वाला सेकंड टॉप। उसके बाद में मार्केट नीचे आके अपने प्रीवियस स्विंग लो का ब्रेकडाउन कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्रीवियस स्विंग लो का यहाँ पर से ब्रेकडाउन हो चुका है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, Fibonacci एक्सटेंशन का टूल ले सकता हूँ और पूरा इस वाले स्विंग लो से लेके प्रीवियस स्विंग हाई तक Fibonacci एक्सटेंशन का टूल लगा सकता हूँ। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये 1.272 का लेवल यहाँ पर आ रहा है। अब ये लेवल भी हमें बहुत ही ज्यादा हेल्प करने वाला है। ऑब्वियसली यहाँ पर कोई क्लस्टर नहीं बन रहा है और मैं कोई जबरदस्ती क्लस्टर ड्रॉ भी नहीं करता हूँ कि किसी भी स्विंग को यहाँ पर Fibonacci लगा दो और कैसे भी करके क्लस्टर ड्रॉ करो, ऐसे नहीं करना है। हमें जो मेजर स्विंग्स दिख रहे हैं उसे ही Fibonacci लगाना है और अगर क्लस्टर फॉर्म कर रहा है तो उसी क्लस्टर को फॉलो करना है, अदरवाइज जबरदस्ती क्लस्टर यहाँ पर ड्रॉ नहीं करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं 1.272 का लेवल यहाँ पर मार्क कर दिया है और सिंपल ये वाला हमारा है 0.5 का लेवल जहां पर प्राइस अभी सपोर्ट ले रहा है। अभी इन्हीं लेवल्स के रिस्पेक्टिव हम बहुत ही अच्छे से यहाँ पर अभी ट्रेड्स ले सकते हैं। अब ये ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा मैं एडजस्ट कर देता हूँ। जैसे हम चार्ट को जूम आउट कर देते हैं ना, ये ट्रेंड लाइन्स ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाते हैं, अदरवाइज थोड़ा सा ट्रेंड लाइन ऊपर नीचे हो सकते हैं, ये भी हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो मैं क्या कर देता हूँ, अभी ये बाकी के लेवल्स यहाँ पर से हटा देता हूँ, जिससे ये वन पॉइंट सिक्स मिनट का लेवल हो गया। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट यहाँ पर कौन सा स्ट्रक्चर फॉलो कर रहा है। तो मार्केट यहाँ पर भी एक बियरिश स्ट्रक्चर फॉलो कर रहा है, एक इंपल्स मूव, उसके बाद में ये रिट्रेसमेंट, उसके बाद में और एक इंपल्स मूव। तो ऑब्वियसली यहाँ पर से आगे का स्ट्रक्चर कौन सा आ सकता है, यहाँ पर से एक रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिल सकता है। कहाँ तक? एटलीस्ट ये ट्रेंड लाइन तक, ठीक है ना। जब प्राइस ट्रेंड लाइन पे जाएगी तब क्या करना है मैं बताता हूँ। अब जब प्राइस यहाँ पर ट्रेंड लाइन पे जाएगी तो सिंपल हमें यहाँ पर प्राइस एक्शन को ऑब्जर्व करना है कि प्राइस अगर ब्रेकआउट कर रही है ना तो ऑब्वियसली हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स लेने वाले हैं। बट अगर ब्रेकआउट नहीं होता है, यहाँ पर कोई रिवर्सल पैटर्न बनाता है तो हमें यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेने, क्योंकि वही स्ट्रक्चर यहाँ पर मार्केट में बन रहा है। तो लॉन्ग कैसे जाना है वो तो मैं बताने वाला हूँ, बट शॉर्ट आपको यहाँ पर एक रिवर्सल पैटर्न ढूंढना होगा और उसके ब्रेकडाउन पे ट्रेड करना होगा। सिंपल उसी तरीके से हम शॉर्ट जाएंगे। अभी लॉन्ग किस तरीके से जाएंगे वो बताता हूं। सबसे पहले लॉन्ग कब जाएंगे, ये जो हमारा 1.272 का लेवल है, आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट ने प्रीवियसली यहाँ पर सपोर्ट लेने का ट्राई भी किया था। कल अगर मार्केट यहाँ पर से ब्रेकआउट कर देता है ना तो ऑब्वियसली कोई भी पुल बैक देखकर मैं यहाँ पर से लॉन्ग की ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी लेना चाहूंगा। कहाँ तक? इस वाले ट्रेंड लाइन तक। ट्रेंड लाइन तक प्राइस इजीली ऊपर जा सकती है, एटलीस्ट प्रॉफिट बुकिंग यहाँ तक आ सकती है। और ये स्ट्रक्चर भी हमने ऑलरेडी यहाँ पर डिस्कस करके रखा है, ठीक है ना। और उसके आगे का एनालिसिस, तो सिंपल हमें क्या करना है, Fibonacci रिट्रेसमेंट का टूल लेना है और पूरा एकदम यहाँ पर टॉप से लेके बॉटम तक कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगा देना है। अभी यही वो लेवल्स आपको आगे के ट्रेड्स लेने में हेल्प करने वाले हैं। अभी सिंपल आप देख सकते हैं कि 0.382, 0.5 जो हमारे 0.382 के साथ में कोइंसाइड कर रहा है और 0.6 हमारे लिए अपसाइड के टारगेट्स होने वाले हैं। अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेकआउट कर देता है ऑब्वियसली हम लॉन्ग के ट्रेड्स लेंगे। जब प्राइस 0.382 और हमारे ट्रेंड लाइन को अप्रोच करेगा, जिससे हमने बात की हुई थी कि यहाँ पर हमें प्राइस एक्शन को ऑब्जर्व करना है, अगर बियरिश प्राइस एक्शन बना रहा है तो हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। अगर ब्रेकआउट कर रहा है तो ये जो ब्रेकडाउन हुआ है ना वीकली टाइम फ्रेम में, ये फेक ब्रेकडाउन हो जाएगा। यहाँ पर से बहुत सारे बियर्स ट्रैप हो जाएंगे और मार्केट बहुत ही अच्छे से ऊपर बढ़ सकता है। इसी वजह से ये 0.382 और हमारे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट यहाँ पर से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर ये ब्रेकआउट हो रहा है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से लॉन्ग की ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। फर्स्ट टारगेट रहेगा हमारा 0.5 और 0.6 सेकेंड टारगेट रहेगा। और ये लेवल्स के रिस्पेक्टिव अगर ब्रेकआउट हो रहा है तो और भी ऊपर के ट्रेड्स हम यहाँ पर से ले सकते हैं, क्योंकि ये जो है ये फेक ब्रेकडाउन हो जाएगा और फेक ब्रेकडाउन मतलब बियर्स ट्रैप, और बियर्स ट्रैप मतलब यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छा बुलिश मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। और तीसरा जो कंडीशन मैं डिस्कस करना चाहूंगा, अगर मार्केट यहाँ पर गैप डाउन ओपन होता है या फिर मार्केट रेंज में ओपन होकर हमारे 0.5 का ब्रेकडाउन कर देता है ना, तो ऑब्वियसली मैं ट्रेंड को फॉलो करने वाला हूं। यहाँ पर से मैं कोई भी पुल बैक देखकर, बियरिश सेटअप देखकर शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा। और यही सिंपल सिंपल यहाँ पर एनालिसिस बन रही है Nifty में और BankniftyAnalysis में, ठीक है। होप है आपको ये पूरी पूरी एनालिसिस समझ में यहाँ पर से आ चुकी होंगी। अगर एनालिसिस पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ, ट्रेडिंग के साथ शेयर कर दीजिए। और आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.